दोस्तों एक आटोमेटिक आयरन है 750 वाट की है हैवी वेट है तो एक दम न्यू जैसी है जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं तो इसमें फाल्ट क्या है इसमें फाल्ट है हीटिंग का यह कम गर्म होती है जिसे कपड़ा जो है पूरी तरह से नहीं बैठता कपड़े की जो क्र करेंगे अगर आटोकट सही हुआ तो इसकी हीटिंग को आप कैसे जादा कर सकेंगे तो यहां से आप इसकी हीट सेट कर सकते हैं अगर आप इसको जादा करेंगे उसके बाद भी यह पूरी हीट नहीं होती तो फिर इसकी हीट अंदर से कैसे बढ़ाते हैं इस वीडियो में यही आपको दिखाएंगे, तो सबसे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल में ने हैं तो चैनल को स्क्राइब करें, अब हम इसको ओपन करेंगे अब दोस्तों इसको ओपन तो हमने कर दिया है, तो अब जो इसकी सेटिंग है यही इंपोर्टेंट है यहाँ पर एक सक्रू लगा है, यह आप देख सकते हैं, इस सक्रू से ही आपकी हीट कम या जादा होगी तो हमने इसमें क्या करना है, घड़ी की दिशा में इस सक्रू को हमने टाइट करना है तो तीन या चार राउंड आपने इसको घुमाना है जैसे तीन चार राउंड आप इसको घुमाएंगे तो आपकी प्रेस है वो ज़्यादा हीट होने लगेगी क्योंकि यही इसकी सेटिंग होती है तो हमने फिलाल इसको घुमा दिया है आप अपनी वस्कता अपनी जरूरत अनुसार आप हीट को सेट कर सकते हैं हमने इसको घुमा दिया है हमारी जो प्रेस है अब पूरी तरह से ओके हो चुकी है क्योंकि जो हमारी हीट ती हीट प्रेस लेकिन थोड़ा कम था इसलिए हमने तीन चार राउंड इसमें गुमा दिये है अब हमारी प्रेस एकदम से सही हीट होगी तो यहां से भी आप इसकी हीट सेट कर सकते हैं तो यह जो काली काली इसमें एक नोब लगी है उपर से जो रोटरी स्विच होता है उसको गुमाने के दिए तो यहां से भी इसको सेट कर सकते हैं लेकिन हमने इसकी हीट अंदर से सेट कर दी है अब इसको हम फिट करेंगे फिट करने के बाद इसका रिजल्ट हम देखेंगे अबिट करना हुआ है अबिट कर दो सुमाऊ अबिट कर दो अबिट कर दो झाल झाल दोस्तो अब हमने इस प्रेस को फिट कर दिया है अब सबसे पहले इसकी टेस्टिंग करते हैं यह हमारे पास पावर का बोर्ड है तो इसको देते हैं मेंस तो यहां से ओन करेंगे तो हमारी प्रेस ओन हो चुकी है यहां से आप इसकी हीट को कम कर सकते हैं इस तरह से आप हीट को जादा कर सकते हैं हमने इसकी हीट अंदर से बढ़ा दी है अब ये प्रेस हमारी जादा हीट होगी तो दोस्तों इस तरह से किसी भी प्रेस की आप चाहें तो हीट को बढ़ा सकते हैं तो दोस्तों, आज की वीडियो कैसी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद.